Hello friends, this is Spiritual Enlightenment. Friends, आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ माता लक्ष्मी की चरण पादुका स्थापित करने से क्या होता है। फ्रेंड्स, माता लक्ष्मी की चरण पादुका को घर में स्थापित करने से आता है घर में भर भर कर धन, वह भी स्थायी रूप से। माँ लक्ष्मी को स्थायी करने हेतु घर में माँ लक्ष्मी के चरणों का प्रतीक लक्ष्मी चरण पादुका स्थापित की जाती है। माँ लक्ष्मी के चरणों में सोलह शुभ चिन्ह होते हैं। यह चिन्ह अष्टलक्ष्मी के दोनों पावों में उपस्थित सोलह षोडश चिन्ह है, जो कि सोलह कलाओं का प्रतीक है। शास्त्रों में माँ लक्ष्मी को षोडशी भी कहकर पुकारा जाता है। माँ लक्ष्मी की चरण पादुका जहाँ भी स्थापित की जाती है वहाँ से समस्याओं का नाश होता है और धन की समस्या खत्म होकर स्थायी धन संपत्ति का मार्ग प्रशस्त होता है और जीवन में खुशियों का आगमन होता है। और फ्रेंड्स, आप इस चरण चिन्हों को मकान, दुकान, ऑफिस कहीं पर भी स्थापित कर सकते हैं। इन जगहों पर लक्ष्मी पादुका स्थापित करने से कार्य में प्रगति होती है और धन लाभ होना आरंभ हो जाता है और धन स्थायी रूप से हमारे पास रहता है। तो फ्रेंड्स, आप भी अपने घर में माँ लक्ष्मी की चरण पादुका स्थापित करें और माँ लक्ष्मी को स्थायी रूप से पालें। माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद सदा आपके पास रहेगा, आप पर बरसेगा। यह चरण पादुका सुख और समृद्धि बरसाएगी। Thank you.